एक चोटी सी हुई गलती भी जीवन को संकट में डाल देती है NCRB ने 2021 में हुए 60 खादसों की एक रिपोर्ट पेश की है जिसमें दिये गए आंकडों के अनुसार पिछले साल देश में कुल 4,3,000,000 रोड एक्सिडेंट्स हुए है यानि हर गंटे 18 लोग और हर 4 मिनिट में एक इनसान की जिन्दकी खतम हो जाती है इन दुरुटनाओं के अंदर इन हादसों की सबसे बड़ी वज़ा जो NCRB ने बताई है वो है लापरवाही या और स्पीड में गाड़ी चलाना प्रक्ता है और नहीं भी क्योंकि ऐसा भी नहीं है कि जिन लोगों ने इन हादसों में अपनी जानगवाई है उन सब के पास ही कमजोर गाड़ी आथी कई एकजांपल हुए है एसे हमारी सोसाइटी में या हमारे देश में जिसमें जिन लोगों की जाने रोड अक्सेंट में गई है उनके पास जो गाड़ी आ थी वो वर्ल्ड की सेफिस्ट गाड़ी आ थी यानि स्ट्रॉंग बिल्ड कौाल्टी वाली गाड़ी थी तो इसका मतलब है ऐसा नहीं हो सकता की अगर हमारे पास सेफ गाड़ी है तो हमें कुछ नही बचा सकता है गंबीर रूप से चोटिल होने से जो डेटा दिया है NCRB ने उसे कम किया जा सकता है अगर आपके पास कोई अच्ची बिल्ड कौालटी वाली गाड़ी हो चलिए अब आते हैं अपने आज के टोपिक पे पहले ही वीडियो काफी लंबी होगी उसके लिए सोरी लेकिन ये बात करनी भी जरूरी थी आज जो बातें बताई हैं हमने वो सारी आपको डेटा की उपरी बताई हैं अपने मन से कुछ भी नहीं बताया उनकी लिष्ट जारी की है जो बारत में इस समय बिक रही हैं उन 32 कारों में से सिर्फ 7 कारे या 7 मोडल ही ऐसे हैं जिने 5 स्टार की सेफटी रेटिंग मिली है 12 मोडल ऐसे हैं जिने 4 स्टार की सेफटी रेटिंग मिली है तो हमारी आज की जो वीडियो है इसमें हम आपको बताने जा रहे हैं इंडिया की 15 सेफेस्ट गाडियां जिने गलोबल एंड कैप ने अपनी रिपोर्ट में सेफटी रेटिंग दी है हमारी पहली गाड़ी है निशान, मैगनाइट और रेनो काईगर मैगनाइट और काईगर दोनों एक ही सेगमेंट की गाड़िया हैं इन दोनों का क्रेश टेस्ट एसीन एनकैप ने किया है जहां पे इस test में इनको 4 star मिले है एडल्ट occupancy में और 2 star मिले है चाइल्ड occupancy में दोनों bunny A की brand दवारा हैं लेकिन इस test में मैगनाइट के body shell को stable बताया है और काईगर के body shell को unstable declare किया है चलिए अगली गाड़ी है रैनो ट्राइबर ट्राइबर रैनो की सबसे ज़्यादा बिकने वाली गाड़ियों में से है ये एक seven-seater MPV है और अपने segment की सबसे safest MPV है ट्राइबर को crash test में 4 star की rating मिली है लेकिन इसकी body shell integrity को इस test में unstable declare किया है आगे Honda Jazz, Honda की hatchback Jazz ने NCAP के safety test में 4 star हसिल किया है adult equipment में और 3 star हसिल किया है child equipment में Honda Jazz के body shell को इस test में stable पाया गया है Toyota Urban Cruiser, मारूती ब्रेजा और Urban Cruiser दोनों ने global NCAP के crash test में same score किया था ब्रेजा के face lift को लाँच कर दिया है, अब बारी अर्बन कुरूजर के face lift की है इनकी safety rating की बात करें तो 4 star मिले है adult equipment में और 3 star मिले है इनने child equipment में 4 star की rating बुरी तो नहीं कहा सकते है लेकिन ठीक है अच्छी है, 3 star वाली गाड़ियों से तो बेस्तर है तो हम कहा सकते हैं कि पुरानी ब्रेजा और Toyota की urban cruiser दोनों काफी हद तक जेम है engine automobile market में इनकी गिंती भी स्रक्षित गाड़ियों में ही की जाएगी urban cruiser के body shell को stable पाया गया है इस test में आगे टाटा टियागो और टाटा टिहूर टाटा टियागो को adult equipment में 4 star और child equipment में 3 star मिले है टाटा टियागो पेटरोल, EV और CNG तीन ओप्शन में आती है यह देश की पहली CNG गाड़ी है जो CNG engine start feature के साथ आती है यानि अगर आपकी गाड़ी में पेटरोल नहीं है तो भी आप इसे CNG mode में start कर सकते हैं अभी हाली में टाटा टियागो के EV version को भी launch कर दिया है और यह सबसे सस्ती EV है इंडिया की टीगोर की बात करें तो यह सेदान सेग्मेंट की गाड़ी है इसके भी CNG variant को launch कर दिया गया है टाटा टीगोर की safety rating की बात करें तो इसने adult equipment में 4 star और child equipment में 3 star score किया है हाला कि crash test में इसकी body shell integrity को unstable category में रखा है आगे Honda City fourth generation Honda City की fourth generation ने 4 star score किया है adult equipment में और 4 star ही achieve किये हैं इसने child equipment में हाला कि city के body shell को unstable declare किया है safest गाड़ियों की list में अगला number आता है महिंदरा थार का थार एक lifestyle off-road recipe है 4 star मिले हैं इसे adult equipment में और 4 star ही मिले हैं इसे child equipment में थार की body shell integrity को इस test में stable पाया गया है दोस्तों होता क्या है आम तोर पे कि global land cap जिस भी गाड़ी का crash test करते हैं वो अधिकतर मामलों में या लगबग हर बार किसी base variant पर ही test किया जाता है लेकिन थार के मामले में ऐसा नहीं हुआ इसके जिस variant को test किया था वो इसका top spec hard top variant था चलिए अब आगे बारी आती है फाइव स्टार rated गाड़ीयों की यहां पे एक बात और बता दें आपको एक जुलाई दो हेर बाइस से global land cap के rules source strict कर दिया है अब गाड़ीयों के side impact test और electronic stability control test को mandatory कर दिया है अब गाड़ीयों को 5 star लाने के लिए और भी ज़्यादा मेहनत करने पेड़ेगी और भी build quality को सुधार ना होगा चलिए अब मुझूदा 5 star rated गाड़ीयों की बात करते हैं इस लिश्ट में सबसे पहले बात करते हैं टाटा नेक्सोन की सब 4 meter SUV सेग्मेंट में आती है ये नेक्सोन पहली made in India SUV है जिसे end cap के crash test में 5 star की safety rating मिली है 5 star मिली है adult safety के लिए और 3 star मिली है इसे child safety के लिए इस समय compact SUV सेग्मेंट में टाटा नेक्सोन सबसे ज़्यादा बिकने वाली SUV है नौंबर महिने में इसकी 15,871 units बिकी है ये petrol, diesel और EV 3 engine option में मिल जाती है और टाटा नेक्सोन का CNG version भी आने वाला है जिसे 2023 में ही launch कर दिया जाएगा अगली गाड़ी भी इस लिश्ट में टाटा मोटरस की है वो है टाटा Altros टाटा की premium headback Altros को adult equipment में 5 star और child equipment में 3 star मिली है Altros का crash test इसे launch करने से पहले ही हो गया था टाटा Altros के बारे में एक दिल्चस्प बात हो रहा है चोत्ती बार इस गाड़ी का crash test किया गया है जब तक 5 star नहीं लेके आ गए ये इस test में तब तक टाटा मोटरस भी चैन से नहीं बैठी कोई नहीं नए अपडेट करके इसे बार बार टेस्ट में बेजते रहे और finally चोती बार इसने 5 star स्कोर किये आगे है महींदरा Scorpio N Scorpio N का crash test global end cap ने अभी हाल ही में किया है इस SCV का test end cap के नए protocol के तहित हुआ है जिसमें Scorpio N ने 5 star स्कोर किये है 5 star adult equipment में और 3 star child equipment में ये कुछ ही point से XCV 7W से पीछे रह गई side impact crash भी हुआ है इसका और इसने अच्छा perform किया है उसमें 17 में से 16 point हासिल किये हैं इसने उस test में Scorpio N के body shell को इस test में stable पाया गया है अगली गाड़ी है महींदरा XCV 7W महींदरा की फ्रैक्सिप SCV XCV 7W को global end cap के crash test में adult equipment में 5 star और child equipment में 4 star की rating मिली है 2021 में XCV 7W का crash test किया गया था और उसी साल इस गाड़ी को सेफर सकार्स और इडिया मिशन के तहत सेफर 24 वार्ट देकर समानित किया यह गाड़ी आपको 5 और 7 sitting configuration में मिल जाएगी पैट्रोल engine भी मिल जाएगा इसमें और डीजल इंजन भी अगर बात इसकी कीमत की करें तो XCV 7W की action room price 13,45 यार से शुरू होती है और 24,95 यार तक जाती है safest cars की list में अगला नंबर आता है महींदरा XCV 3W का यह सब 4 meter segment में सबसे safest SUV है इसे adult equipment में 5 star और child equipment में 4 star की rating मिली है यह गाड़ी भी petrol और diesel दोनों में ही आती है अगर इसके action price की बात करें तो 8,40,000 यार से शुरू होकर 14,07,000 तक जाती है इस list में second position पे जो गाड़ी है वो अपने Indian manufacturer के दोरा बनी है Tata Punch Tata किस micro SUV ने safety के मामले में कई बड़ी SUV को भी पीछे चोड़ दिया है 5 star score की है इसने adult equipment में और 4 star score की है इसने child equipment में cable petrol में आती है यह अगर बात इसकी price की करें तो इसकी price 5,99,000 यार से शुरू होकर 9,67,000 तक जाती है अब बात करते हैं number one पे आने वाली गाड़ियों की number one पे इस लिस्ट में दो गाड़िया है और दोनों ही विदेशी car brand दोरा बनाई हुई है यह गाड़िया है German car manufacturer brand Volkswagen की टाइगून और स्कोडा की कुशेक कुशेक और टाइगून दोनों एक ही segment की गाड़िया है एक ही manufacturer सें दोनों के सब कुछ सेम है दोनों में engine power सब सेम है दोनों mid साई SUV segment में आती हैं और अपने segment में इंडिया की सबसे safest गाड़िया है safety rating भी दोनों की एक ही है इंडिया में पहली बार ऐसा हुए है जब किसी गाड़िया ने adult और child दोनों safety में 5 star की rating हसल की हो Volkswagen Tiguan और Skoda Kushak इन दोनों ने ये कारनामा करके दिखाया है इन दोनों गाड़ियों को Global NCAP के नई protocol के टेस्ट किया गया था जहां पे इन दोनों ने 5 of to 5 star की rating score की है adult equipment में और 5 of to 5 star ही score की है child equipment में यारि ये जितनी safe बड़ों के लिए उतनी safe ये बच्चों के लिए भी है तो इस प्रकार ये दोनों गाड़िया हाज की date में इंडिया की सबसे safest गाड़िया है Tata Punch, XCV 7W, XCV 3W, इन से भी ज्यादा point score की है इनोंने बात इनके power train की करें तो ये दोनों केवल पेटरोल में आती है डीजल इंजन का option है आपको नहीं मिलेगा बात करें इनकी कीमत की तो टाइगुन की एक्शन उंपराई 11,56,000 अरसे शुरू होती है और 18,70,000 तक जाती है स्कोडा कुशेक की कीमत की बात करें तो उसकी एक्शन उंपराई 11,58,000 अरसे शुरू होती है और 19,70,000 तक जाती है तो ये थी दोस्तो वीडियो इंडिया की टॉप सेफिस्ट गाडियों की वीडियो पूरी देखने के लिए थैंक्यू सो मत जैहिंद